कि यहां पर स्टार्ट करने वाला हूं क्लास 11 फिरिक्स का स्लेवस हम लोग स्टार्ट करेंगे इन वीडियो लेक्शन के थुरू और मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करनी चाहता हूं कि अगर आप लोगोंने चैनल सब्सक्राइब करा है तो अच्छी बात अगर नहीं करा ह है तो आप लोग जल्दी से माना चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो आपको लाइक कीजिए अपने फ्रेंट के साथ सेट कीजिए और वीडियो के लाशन कमेंट कीजिए क्योंकि आपके जो अच्छे कमेंट्स होते हैं उन्हीं सब को देखते हैं हमारा जो बैल को भी ओन कर दीजिए क्योंकि जैसे ही मैं कोई नए वीडियो चैनल पर अप्लोड करूंगा तो तुर्ण आप लोग अपना वीडियो देखकर अपना जो स्टार्ट करने वाले अपना आज का फार्स लेक्ट्टर है वह हमारे रहेगा फॉर्डा फार्स चैप्र के लि इसमें हमारे पास 15 चैप्र हैं तो इन 15 चैप्र के अंदर जो हमारा फर्स्ट जो चैप्र है डाट इस वेरी वेरी सिंपल चैप्र और एक अच्छी बात और बता रहेता हूं आप सभी बच्चों लिए कि इस चैप्टर में से आपके जो एक्जाम्स होते हैं मिन्स आपके इस चैप्टर से कुछ भी एक सिंगल और तक नहीं पूछा गया तो यह आपके लिए बहुत अच्छी बात है यह जो चैप्टर आप लोगों के स्लेवर्स में दिया हुआ है सिर्फ किसलिए आपको इस चैप्टर के अंदर यह बताया जाते कि आपने इस 11 और 12 में जब हमारी सराउंडिंग के चारो तरफ जो भी चीजे हैं उसको हम लोग फिजीगल वर्ड का मीनिंग क्या होता है हमारी स्राउंडिंग के चारो तरफ जो भी चीजे है उसको हम लोग फिजीकल वर्ड में काउंट कर सकते हैं अब देखो फिजीकल वर्ड जैसे कि मैं आपको एक और शीर बतायता हूं कि इस चैप्टर के अंदर नहीं तो कोई सिंगल डैरिविस हैं आप लोगी फिजिक्स की और नहीं सिंगल नुमेरिकल है पूरा चैप्टर एक सभी बच्चों ने सबहले कीरे बटें सबस्सक्राइब को पता होता है अज सभी को बतातों कि कहां से लियक्से साइंस वर्ड वार्ड हें और साइन वार्ड यह सवार्ड से लिया होvat तोyim आधिंग सब्सक्राइब होता है यह साइंसे बाएंStra LOOK उसका जाके इस इस 장 Whereas विजनान का मतलब क्या होता है विजनान का मीनिंग means विजनान हमारी संस्कrית संस्रित वहां से जो विजणान होता है उसका मीनिंग ने करना कि नो इसका मीनिक भी आप लोग का नोलीज ही होता है सब्सक्राइब करने है तो किसी की सब्सक्राइब करना थे तो यहां देखो कि सब्सक्राइब करता है तो उसी नॉलिज्ट के बेसित पर जो उसकी ऑब्जर्वेशन करता है तो उसी इसी नॉलिज्ट को एक सिस्टेमेटिक पैटर्न के अंदर अरेंज कर देने को हम लोग क्या कहते हैं साइन्स के लिए कुछ बाते आपने बहुत अच्छे से समझ लेनी हैं कि साइन्स का मिंस कुछ चीज़े हैं पर होती है सबसे पहली बात कि है साइंस जो है है मिन्स ऐसा नहीं है कि आप लोग यह कहों कि न्यूटन्स के जो लोज है वह 100 परसेंट सही है और वह कभी चेंज नहीं होगे साइंस के अंदर क्या होता है कि चीजें बदलती रहती है अभी आज कुछ ट्योरी आई है कल को को यह साइंटिस्स है तो उसने बताएगे यह कमी है तो जो पहले वाली थे उसको खतन परके नहीं वाली थेयोरी को लोग पढ़ेगे तो यह क्या होती रहती है हमेसा बदलती रहती है फिर क्या चीज़ है यह वह सेकिंड पॉइंट जो मैंना लीडिया आप लोगो को समझा दिया दिया देर इस no final theory in science के दर कोई भी final theory नही आपर जल फूनियों होती आती रहती है पुरानी थेयोरी बंद होने जो रहती है उंके ओपर कुछ नहीं दिसकवरी नहीं बनाती है और पुरानी थी फेल हो जाते हैं नई थी फिर मनें पढ़ना पड़ता है तो इस पुछ भी चीज यहां पर फिक्स नहीं है सब चीजे बदलती रहती है साइन्स के अंदर फिर क्या नो अनकोशन्ट एथोरिटी एमोंग एस साइंटिस्ट में जो हमारे साइंटिस्ट है उनके अ क्या हमेशा ही ऐसी रहेगी ऐसा कोई भी एक ऐसा पॉइंट नहीं है साइन्स के अंदर या सब्सक्राइब नहीं है कि जो अनकोशन्ट हो आज की रेटम में उसके उपर कोई भी सवाल ना उठाए गए हैं सारही चीजे सारही सारही लोड अभी तक कोशन मार के इंदर नोलीज को हम लोग आप मेली दो में पार्ट करते हैं पहला क्या रहता है विच्छा जो रहेगा सांट सब्सक्राइब लुग करते हैं जैसे आपको पता है फीजीकल साइंच बहुत सिंपल से ऐसे साइंच की नों लीविंग से डील करते हैं जिसके अंदर लोग लग नों है उसको क्या कहते है फिजिकल समरे उसको चैनल में और ने सौ यह क्या होस्ट Il. इसका मेनिंग किया होता है शल्म किया है उसका में checking आखतेज़् दिन्हें के पूपने दिए होता देश्जिगल साइंस के साथ में दूरिट साइंस करते टो हिसे कल करते तो में विजकल साइंस को भी सैंट्र है कि इंदर पर हुस FOR प्राइब कर दो बहुत सारी ब्रांचेश बना दी गई है फिजिकल साइंस की भी विए विए उन में से कुछ ब्रांचेश में यहां पर लिखी हुई है वह आप लोग देख लीजिए क्या कैसे पहला हो गया तो फिजिक्स के अंदर कभी भी हम लोग लिविंग फिंक्स के ब सब्सक्राइब करेंगे तो इन सभी ब्रांचेश की थोड़ी ब्रांचेश आप लोग को हो जाएगी यह जो आपका सब्सक्राइब के बारे में सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है अब देखो आगे अब बैलोजिकल साइंस क्या होता है बच्चों जिसके अंदर हम लिविंग फिंक्स के बारे पढ़ते थे जैसे आपका बोटनी हो गया जू लोजी हो हो ग्यां बोटनी में किसके बारे हम पढ़ते हैं जोशी में अनिमल्स के बारे में लोग पढ़ते हैं एन्ट्रफॉलोजी एनेक्टॉमोलोजी व्रें।टेक्नोलोजी तो जो किसकी ब्रांच रहा है ठीक है तो आइंटिक मैं उमीद करते हूं कि आप्लोंगे सब समझ आ और विजिकल साइंस को किसे पर तो भी आप लो को समझ आ गया होगा एक बार फिजिकल साइंस क्या होता है अदो बाइलिजिकल साइंस इस दाइश्टी अब लिए टेंड जो की हमारा सब्जेक्ट है अब देखो बच्चों मीनिग क्या है एक जो किस लेंग्वड का मीनिग क्या होता है आप लोग का डीजर नेचर होता है ठीक है है जो मेनिंग पहुता है तो वरि्ट का नाम करते से शुफ क्लमारी प्रिशिक विभ्यात 들고 थैंठा नाम ने जपा फोड़ी कि चीजे हैं उन सब के बारे में इस्टबाइ कई कि कह फाइनली बात हम करते हैं कि हम लोग प्लुक करें कैसे दिफाइं कर सकते हैं तो रूँन को कि ब्लुआ होगका हुआ कि शीक्डा नीडe की सबसे पहली माली जाता है उं था में तो और पेजिक सेंट फिस को पता इस रसक एग इस कि इस प्वाइब को माने जाता है यह को इसको समझ आएगा कि इतनी इंपोर्टेंट है हमारे लिए किरेंगे बारे में बढ़ाने के लिए चीजी बढ़ाने की नहीं है तो दिक्षे का मीनिंग का होता है कि ऊटेOT करने के टोड़ने को नर्थे दो रहे जोए पहला गड़ना पहलानी और दूसरा नैशनल जिसके आंदर हम लोग नेचर और साथ में नेचरल नोमेनास के बारे में चट्ड़ी करते हैं यह समझना बहुत जरूरी है तो देखो नेचर का मीनिई क्या होगे जैसे दिन और रात का होना बारिस का होना भादलों का बनना ठीक तो यह सब नेचर है इसमारे चाल तरफ की जो यह सब हम आज रैबलर एक्टिविटीज देखते हैं दिल रात का होने यह सब चीज़ है क्या नेचर है ठीक है और उसके बाद में नेचरल फिनोमेनाल का मीनिंग होता है जैसे सब्सक्राइब किसी ओब्जेक्ट क नेचरल फिनोमेना अगर सब्सक्राइब करेंगे इस तरह के फिनोमेना हमारे क्या कहलाते है नेचरल फिनोमेना कहलाते हैं जो अपने आप से खुद बाखुद हो जाते हैं उनको नेचरल फिनोमेना कह सकते हैं तो देखो अब डिफाइन करने के लाइक फो चुके हैं कैसे नोपनेगे तो क्या होता है सो फिजिक्स इस दा ब्रांच ऑफ साइंस साइंस की वह ब्रांच है विच डील्स विद टेडी ऑफ नेचर जिसके इंदर हम क्या पढ़ते हैं नेचर के बारे में बहुत कम पढ़ाना पढ़ना होता है नेचर में वह सब चैप्टर सापके इंक्लूड होते हैं आपका सोफ एनर्जी वाला चैप्र थैं टेंट लास में तो नेचर के इंदर और नेचर फिनोमना मिश्ट दोनों कमबाईन होते हैं कुछ अलग नहीं है है बहुत जाता है दोनों चीज़े तो में ली हमने एक्जिस्टेंस अब नाइट की दिन रात का होगा की आर्थ का रिवोल्ड करना अरूंड साथ में अपनी वी एक्सिस पर गोमना तैडि जोल से नेच्ट्र फनोमना नेक्स है टेंपर बोड़ी की किसी बोड़ी का पर वहां पर ऐसा चीज़ है कि जिसका सब्सक्राइब करने लगा आखिर महाँ पर ऐसा क्या चीज़ है कि जिसका सब्सक्राइब सकते हैं गूम सकता है जैसे आपकी बश चलती है तो इसके पीछे क्या साइंस लगी विए दिस जोट से नेच्रल फनोमेना जैसी हमने स्विच और तो ऐसा क्या हुआ कि वही इस स्विच का इस विच्ट के साथ क्या क्नेक्शन है कि हम इसको और एकडम से ग्लो कर गें एकडम से रोशनी होगी हमारे कमरे के इंदर तो यह भी सब्सक्राइब करेगा तो यहां पर समझने हैं पूरी लाहतोर क्लास के अंदर साइनिंग ऑफ स्टार की जो स्टार्स होते हैं साइन क्यों करते हैं तो बच्चों मैं कहूंगा अगर मैं आप बताने पर आजाओं तो लिस्ट खतम ही नहीं होगी पूरा एक घंटा-दो घं मिनाज आपको बताने के लिए एक दिन दो दिन भी कम पड़ेंगे तो बच्चों इसको हम लोग यहीं पर वाइड आप करते हैं यह कुछ पार्टिकलर एक्जामपल्स थे जो मैं आप लोग समझाने के लिए तो आप लोग यह सब नोट डाउन कर लिए इसके बाद में इस तो आप लोग प्रिंसिपल से मेरा मेनिंग क्या है कि जैसे आप लोग ने कुछ लोज के नाम सुने होंगे जैसे मैं आपको अभी तक पढ़े हैं लोज उनी में से कुछ लोज में उठाकर आपको समझाने की कोशिस करता है जैसे आपने लोफ ग्रैविटेशन पढ़ाए यह सब चीजे कहां से आई है तो जो प्रिंसिपल ओफ इस्टेडियों फिजिक्स है उसको उसके लिए हम लोगों ने बेसिकली दो कॉंसेप्ट करें हुए पहला जो प्रिंसिपल फिजिक्स है वह दो चीजों करता है पहले यूनिफिकेशन और दूसरा रेडक्स निजम के कुछ चीज़ों को इखटा करना तो देखो एक्चुली मैं साइंस क्या करती है कि यह कहता है कि जैसे मैं कुछ यहां पर लेता हूं कि जैसे सपोर्स करो कोई ऑब्जेक्ट है तो नीचे ही आगा है फिर उसके बाद में रिवोलिशन ओफ अर्थ एरांड दा सन वह क्या है म अगर हम बात करें को अलग अलग स्टेटमेंट पर डिफाइन करें तो हमारे पास काफी सारे नंबरों टोपिक्स आ जाएंगे तो साइंस कुछ एक ऐसी पहल करती है कि ऐसे थियोरी को उठाती है जो सिमिलर ली मीन जिनके पीछ एक सिमिलर इफेक्ट लगा हो या सिमिलर इ इतनी सब चीज़े कवर हो जाती है आप लोगों का सबसे पहला फोलिंग कोई भी ऑब्जेक्ट जब नीचे गिरता है तो वह किसमाई के अंदर आए उसके बाद में फिर आप लोगा रिवोलीशन ऑफ एनी प्लानेट तो जो रिवोलीशन होता है ऑफ एनी प्लानेट सब किसमाई सब्सक्राइब करें वुजेसे उसके बाद में भाट करें किसके पर डिपैंड करते हैं ग्राइबीटेशन के टेट करते तो हम क्या काम करते हैं कि जिन फिनोमना के पीछे लगा होता है तो उसको उठाकर एक हम इखटे एक पर्टिकलर टोपिक के अंदर कर देते हैं तो उसको क्या कहते हैं यूनिफिकेशन पढ़ लीजे और जादे क्लर होगा यूनिफिकेशन इस एक ऐसा अटैंप है तो एक्स्पेंट डावर्स फिजिकल फिनोमना इसम यह कोशिस करते हैं कि जितनी भी सारी फिनोमना आफपास दिख रही हैं उन सब को उठाकर जितना हो सके कंसाइस करने की कोशिस करी जाती है ताकि हमें चीजे कम पढ़नी पढ़ें चीजों के बारे में मिन्स उनके पीछे से जो थे यह पॉइंट पर जाके ना समझनी पड़े बस हमें में टोपिक को पढ़ें और उस टोपिक से हमें जितने वी उसके पार्ट से वह सारे जैसे अगर यह लोग ग्राविटेस्ट अगर हम ना पढ़ें तो हमें सब चीज़े पढ़नी पढ़ेंगे सबको सेपरेट फिजिकल फनोमना इं तर्स फ्यूब कोशिकल वर्ल्ड उसको कोशिट यह करी जाती है ना पर इसकता है यह कहता है कि हम क्यों ना उन सब को जितना हो सब्सक्राइब करें ताकि चीज़ों को समझने में आसानी हो तीक है उसके बाद में अब देखो एक और एक वर सब्सक्राइब काफी सारे जैसे जो कि आप आप से बात करूं तो महां भी क्या था आपका सब्सक्राइब करना है माने की ग्रैविटेशन की वैसे करता है पर उसके इंदर भी आपनों का लगी होती है तो बच्चों देफ़र यह सब आप लोगो थोड़ा कम समझा रहा होगा क्योंकि यह सब अपने अभी पुरा डिटिल वाइज पढ़ा नहीं है तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया था आप लोगो कि यह बताएगा कि आपने इलाउन काल्स में क्या कैशीरे पढ़नी है और तो दुनिया बर के एक्जामपल सो सकते तो उन सारे दुनिया बर के एक्जामपल्स को में क्या करा के अंदर लेकर आभी यह कहा कि इन सबकेंदर कंजर्व एनरजी लग रहा है कि कि वीकें एक्स्प्रेंट ओल्दीज फनोमनाज विद दा यूज ऑफ एनरजी गंजर्वर सब्सक्राइब होता है तो यह कुछ ऐसे लोगों समने बेसिक बता लिया है कि फिलिक्स के जो मौस उब्दा जितने भी सारे हम कुछ पर्टिलर कॉंशाप्स के अंदर कर सेगे तो इसी चीज़ को क्या करते हैं हम लोग यूनिफीकेशन करते हैं ठीक है उसके बाद में इस तरीके साब लोग समाझ सकते हैं कि अगर यह कोई एक सीज है यह जैड है इन सब को हमने कंप्राइज कर दिया सिंगल ओब्जेक्ट एक अब रिडॉक्स इसम क्या गयता है कि जो ए जो है अगर कोई हमारे पास भी कॉंप्लेक्स चीज है तो हम उसको अपनी पढ़ाई क सकते तो यह इसका प्रिंसिपल समझने में और जानने में आसानी रहे तो इसको एक आपको एकस डैस और वाइज ऑज़र देस और जाएक के नर ब्रेक कर देना तो यह क्या चीज़़ताब्ज़ता यूनिफिक्स नहीं यह क्या आप रहोगा रिदक्स चीजों को प्राइज करना यूनिफिकेशन और इक इसको सिंपलर पार्ट के इंदर ब्रेक्ट कर देना डेक्स दोनों एक दूसरे के रिवर्स प्रोसेस है ठीक है एक बाइफ देखते हैं किलर होगा इदिजन अटेंप टू ड्राइव दा प् चोटे चोटे पार्ट के इंदर चोटे चोटे लोग्स के इंदर ताकि उन लोग्स को समझना हमारे आसान होसे जैसे फूर फिजिक्स की ब्रांच होती है मेकैनिक्स ठीक है जो मेकैनिक्स है यह अपना पर बहुत बढ़ा डाइवर्स माना जाते मैं आपको कहूंगा कि चैप्रेट ली क्यों करा आप आपको हाँ पर एक सिंगल चैप्र बनाके दे सकते थे मेकैनिक्स उसके इंदर चैप्टर एड तक की सारी तो उससे क्या होता कि आपको घबरा जाते इतना बड़ा चैप्टर तो वहां पर चीजों को पढ़ने में समझने में आसान हो चीजो मैं फिर इन चैप्टर को भी हमना लएं टॉपिक्स को भी हो फदर चैप्टर के इंदर कर जाता है यह पर और यह हमने पढ़ना ही नहीं होता है यह हमने ग्रैजिवाई कर दिया चोटे-चोटे नर देक करके गश्रों करें तेक है अब देखो यह था यूंधिकेस लोगा फिजिक्स को alum किसल भुक्त करते हैं कैसे हम ने फिजिघ्स को डिवाइड करना थी तो निए कर सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब क्यों पढ़ना है ताकि आप लोग को सब्सक्राइब क्लास के थोड़ी नोलिज इन दा बिग्निंग ही आपको हो जाए ठीक है सब्सक्राइब करते हैं तो इसके अपना आप में काफी बड़ी बोडी जैसे जो किसे मिलकर बनी है जैसे औब्जेक्ट होगे कई कार होगी थीक है बस होगी तो यहां पर नम्बर ओ पार्टिकल्स जो ज्यादा पार्टिकल यह चैसा उब्जेक्ट जो की विजिबल नोगा तो उन सब की बारे में मैं सिर्क मैक्रोस्कोपी लेविल क्या कहता है जो हमारी नेकड आयसे जो सीन बोडी जिनको देख पा बिंद्टेंग के बारें पढ़ना नैट्रों नूट्रों इन सब के बारें पढ़ना है मैंक्र स्कोंपिक कि आपने बड़ी चीजों के बारे बड़ी चीजों के बारे उनके जिसे आप लोगो ने देखा कि अगर सपोज करूब ऑब्जेक्ट कि यहां से स्टार्ट घ्यां से स्टार्ट हों कर मुंबई जा रिए तो जो उसका मूरा मोसन है है वह हमारे किस के लाएगा मेकैनिक के लाएगा और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके इस तरह के जो सब्सक्राइब मेरे कहने की कि जहां पर चीज़े विजीवल नहीं होती उसको क्या गयता है सब्सक्राइब और फ्नोमेना इन्वॉल्विंग दा फाइनाइट साइज जहां पर उब्जेक्ट का साइज फाइनाइट होगा तो उसके बारे उसके फिनोमना की सटी करना हो रहे किस में आता है मैक्रोस्कोपिक दो में और मैक्रोस्कोपिक को बच्चो में बता दूं कि इसको हम गया और कि मतलब क्वे आıtके पॉर सब्सक्राइब स्प्राइब कर दिया विडिया उसको क्या कहते मैक्रोस्कोपिक पर समझेंगे तो मैक्रोस्कोपिक क्या वह तरिका उसको क्या कहेंगे अपना सब्सक्राइब यह वही में इक्टेट कर रहा था था थीक है यह पढ़ेंगे इलावंत क्लास के अंदर पढ़ेंगे इसको थे था रही इसको फिर प्रक्राइब यह भी एक फिशिक्स की ब्रांच है जो किसमर पढ़ने होती हैं ने चैटर वन से लेकर उपका पूरा रहता है फिक है इसकी पूरी पूरी फैस्स्ट्र मेंगेनिक्स वैसे फिर एक्ट्र मेंगेनिक्स तो मैंने बताए कि यहां को सब्जेक्ट के बारे में नोलिज दी जा र तो इत इंक्लूड़्स दा इस्टडी ओफ फिनोमेना इंवल्विंग दा मोलीकूल एक्टम नीपली एक्ट्रों एक्ट्रों और अधर एलिमेंटरी पार्टिकल इसके इंदर हम क्या करते हैं अब नुकलिय के बारे में अब नुकलिय के चीज़ा होती है न्यूट्रों होता ह है एक्टम के लेक्ट्रों प्रोटों होते हैं तो इन सबी करना डilot के चिकार तेएं मैक्र ेंक करते हुथा थाvy उनिस गोमेंस यो साइंस मधी देवलप सब्सक्राइब लोग के लोगी आज कल की नई फीजिक्स ठीक है उसके बाद में इस कॉमनली ब्राच दार्सकी कुछ सब्सक्राइब लेकर आपका अप्टूदा थर्टीन थकी पूरा क्वांटम थ्योरी के अंदर कवर होता है ठीक है प्लैंट्स थ्योरी होती है आप लोग पड़ोगे पता लग जाएगा उससे घबनाना नहीं है फिर क्या आता है मीजोफिजिक्स अब देखें बच्छों थिक है तो इनके बीच के बित ना तो मेजोफिजिक्स हम दो गोलते हैं तो इनकार बिच की दिरत प्सकंग क्या बोलेंगे अब इसमें क्या होके प्रेलिंग दे फियू टेंस तुह हंग्ण तो इसके अंदर छिर्फ हम लोग तो ना 10 से लेकर सो एक्टम्स के बीस का कलेक्शन जो होगा इस पर बनाने में तो पता लगा वच्षा आप सब्सक्राइब करें यह सब्सक्राइब करें जो लास्ट कुछ टोपिक्स वह हम लोगी स्टार्ट करतें तो देखो इसमें पहले क्या है इसकोप फिजिक्स का मीनिंग क्या होता है जैसे सब्सक्राइब करते कि हम अगर बात करें किसी पर्ट कोंसेप्ट की जो सबसे लोइस रिफाइनिंग वैल्यू वह क्या है वह सबसे हाइस में लेंगे कर पाएं साइज आठम के अपने आपने बढ़ा होगा की आटम केदर नीकलेस होता है जब आटम नहीं दीखता तो निक्लास का साइज बी कर चुके तो कितना होता है निक्लास का साइज आप लोगों का 10 to power minus 14 मींटर मेंस यह साइज हम लोग कर चुके अपनी साइज के इतना चोटा भी हम मेजर मेंट कर चुके हैं फिर अगर अगर हाइस लेखा जाए कि कितनी लेंध हम वाइस लेखें कर सिक्स के बीच की डिस्टेंस मेजर करने के लायक है तो उसके बाद में मास के में सबसे चोटे हैं जो कि हम लोग मेज़र कर पाए है वह क्या है अपको पता है कि उनिवर्स से बड़ी कोई चीज़ है अभी हमारे चारव तरफ तो इस पूरे युनिवर्स का मास कितना था फिफ्टी फाइव क्लोग्राम ठीक है उसके बाद में बात आती है अब देखो टाइम के रेस्पेक्ट में लोग जोब मेजर कर पाए है ताइम टेकन बाइट उक्रोस नेवलेस अब देखो न पाउर मैंस 14 सेंटीमेर 14 मीटर तो पूरा निपलेस कवर करने में कितना टाइम लगेगा वह टाइम कितना लेती है यह एक सेकिंड का टैने सुपार 22 वाला पार्ट मेंस आप इमेजिन भी नहीं कर सकते इतना चोटा टाइम हो लोग कर चुके हैं जो हाइस लेविल ऑफ टा के बाहर निकल जाएगी तो कितना है उसके लेंट हमलों उसकी वैल्यू यह जो लोग इसकोप बोलते हैं अब इसी तरह को एक चीजिए बता देए इसक आगर हम अलग अब बेसी चीज़ों पर देखे तो हर किसी चीज़ का अपना अलग बेसीक स्कॉप है जैसे फोर्स की का सकते हैं हाईस्ट एक स्कॉप कि तो एक स्कॉप मेंसा टेक्नलोजी अब देख टे की आप लोग बहुत अच्छे से तो इस लोज को कर देने पैक्टिकल एप्लीकेसिन के अंदर उसको क्या आप्लीकेसिन कहते हैं जैसे आप लोग देख रहे होंगे अपने अस्वाइब जितने भी वीकर्ट के इंजन यह यह तरह की अप यहां पर बात आती है कि जो इंजन है इस में इस टेक्नोलोजी में बेसिक कोन से लोड छुपे हुए हैं वह सबसे पहला तो है आप लोगा जो बन करते हैं वहां से हीट निकलेगी वहीट एंजी किसके अंदर करोट हो जाएगे आप लोगी तो यह बेसिक किसके पर डिपैंड कर रहा है एनजी का पर डिपैंड करते हैं जो बेसिक लो था फिरिक्स का इंजन को बना दिया फिर आता है टीवी मॉवाइल फ़ोन लैब्टोक यह सब आपका मैं बता दूँकि जो बैसिकली जो माइक्रोस्कोपोट डोमेन मैंने पढ़ाएं तक मिज फिजिक्स तो मिजो माइक्रोस्कोपोट से हमारा एक सब्रांच बनी है बनी समीकंडुक्टर फिजिक्स आपने यहां पर यहां पर कैसे समझेगे अपना कि जो सेमी कंड़क्टर फिजिस के जितने भी लोज थे ना उन सारे लोज से मिला जुला कर हमने क्या बना दिया टीवी बना दिया मुवाइल फोन बना दिया और बच्चों देखो यह लिमिटेशन है कि आपको अब याज पहली क्लास में आप लोग बैटे तो मैं यह नहीं क बनाने लायक हो जाओ अब क्या है कि हमारे जो अभी आज की रेट में आपने सुना होगा कि हमारे पुड़ी इनिवर्स के इंदर्सने एक मेन सोर्स ऑफ एनरजी माना जाता है पर धीरे धीरे जो संकी जो फंडामेंटल जो एनरजी के सुर्से जाए ठीक है तो इसी के बेस निकलर एक्यूपेंट उनको कहते हैं जैसे आपने सुना होगा कि निकलर एनरजी की हेल्प से हम कोशिस करें कि अपने में कुछ ऐसे काम कर सकें जो कि आज की रेट में जितने हमारे बहुत जादा है रिसोर्सेश ऑफ एनरजी खर्च हो रहे हैं तो सब काम अभी चलना है देखेंगे यह बिल्कुल एक निकलर एक्यूमेंट हमारे सराउडिंग्स के अंदर आप लोग जादे नहीं होंगा इसकी बहुत जादे भी डिवाइसे यह बहुत जादे में से टेक्नलोजी अभी हम इसकी डैवलप नहीं कर पाई है ठीक है अब देखो बच्छों एक ची की बात करें तो आदिमानों के टाइम की बात करें तो वहां पर क्या था आदमी कपड़े भी नहीं पहनता था पर अभी आप लोग कपड़ों के अंदर देख लीजिए कि मिला बीस तरह की आपके ब्यूटी प्रोड़क्स अभी लेवल है तो हमारा लेवल और लाइफ है व निकलर वैपिन के अगर अगर डिस्पोर्ज कर दिया जाए किसी भी कंटी के उपर तो वह कंटी तो पूरी खतम होई जाए उसके आसपास की जो कंट्रिया वह भी सारी खत्म हो जाएंगी तो कुछ फाइदे है तो उस नुकसान भी है इन टेक्नोलोजी के कि हम इसको अच् टेक्नोलोजी क्या था बच्छों आपका की फिजिक्स के जो लोजां का यूज करके हमने कोई बेसिक है एक पर्टिकलर डिवाइस एक पर्टिकलर ऑब्जेक्ट बना देना जिससे हमानी लाइफ एजी हो जाए और एक मस्त लाइफ हम जी सके ठीक है अब इसके बाद मैंने चीरों से जुड़ा हुआ है किन चीरों प्रॉलते हैं अपना फंड़मेंटल फॉर्स इह नेचर बोलते हैं पहला फॉर्स कि वह प्रटाविश्य पोर्स जैसे कि आप लोगाए अप लोगो को कि लिभटे से था मास M1.2 या एक पर यह करेंगी किस फोर्स के साथ में सब्सक्राइब तो यहां पर जानने हैं इनके बारे में क्या क्या सब्सक्राइब नहीं लगेगा तो इस बोड़ी का मास होना बहुत ज़रूरी है कभी भी लिपल्सीव नहीं होथा फिर फिर कि लोंग एसवेल एज सोर्ट रेंज ऊजाते हैं और साथ हम इनको छोटी डिश्ञेंस पर भी डिफाइंड कर सकते हैं वह लोंग रेंज भी हैं साथ में सोट रेंज ओफ होसे वी हम इनको कहते हैं तो इन चार्ज की वजए से जो फोस्स वह वलब होता है तो सब्सक्राइब क्या करते हैं इसकी अपनी बाड़ी ब्रांच और इसे अपनाव बहुत बड़ा स्कॉप मान राता है अब देख के बारे कुछ सब्सक्राइब कर सकते हैं फिर क्या लोंग डिसेंस के लिए भी अप्लाइब कर सकते हैं ठीक है फिर नेक्स आता है स्टोंग निपलर फोर्स अब देखो यह नया पोर्स है यह आपने अभी तक नहीं पढ़ा और इसको भी आप पढ़ेंगे लाउंथ में जो इन वैसे पढ़ना आप लोगों ने सिर्फ ग्रैप्टेशनल फोर्स पढ़ना चैप्टर नंबर एट के अंदर यहां पर चीज समझा आपने सुना होगा कि निट्रोन निट्रोन होता है प्रोटोन होता है सारे कंबाइन होते हैं निकलेस के इं गता है निकलेस के नीट्रोन प्रोटोन है वहीं टो रहते हैब बाहत दिफ्यूज महीं होते तो अब कोर्शन अउम्स केंदर कोकुं की पर उस पोस को क्याते हैं इस उमनीडेस एक प्रोटोन को ने कर एंदर टो इस सबके बीच में एक तो किस वैडमे अरा कि विशक्रान हो तो किसमें बीच में प्रोटान नीतरों के भीच में सब्कीस इस रचैनल निट्रों करतें। नीउटर को बाइंड करता है तो इस वाइस वो सब्सक्राइब होता है क्यों कि सिर्फ निउकलीएस के अंदर होता है यह बहुत बहुत इसको सोट रसी फोर्स लगेगा नहीं लगेगा बहुत ही छोटी डिसेंस की लेपली के भलो कि वे साथ पर आता है लास्ट आप मां देखो वीक नुपले फॉर्स का है इची यह बिल्कुली अलब इस स्पेसिफिक मिन्स कॉंसेप्ट है जो कि आप लोग को मैं कहोंगा कि आप लोग इलाओं तो 12 में भी नहीं पढ़ेंगे इसको हाई रे सब्सक्राइब करेंगे तो ऐसे प्रोसेंस कितनी होती है इनके लिए 16 मीटर की मिनियम डिसेंस फोक्रेशन होती है तो यह थे बच्चों हमारे चारो फोर्स अब इसके बाद में एक और चीज आपसे हो सकता है वाईवां में पूछ ले या आपको पता भी होनी चाहिए कि इन सारे फॉर्स में जो ग्रैटेस्टनल फॉर्स सबसे वीगेस्ट फॉर्स माने जाता है और सबसे स्ट्रोंग फॉर्स माने जाते हो कौन सा ब्रेश्ट्रों इनको करते हैं कि सबसे इस फोर्स सबसे वी कैस्ट वाने रहते हैं कि जो इलेक्ट्रमेटिक फोर्स चार्ज इसके बीच वाला वह ग्रेटिस्ट्र फोर्स से कितना टाइम्स बढ़ा होता है इतना ज्यादा बढ़ा फोर्स होता है इलेक्ट्रमेटिक फोर्स से बहुत ही ज्यादा बढ़ा होता है तो बच्चों देखो इस तरीके से आज हम लोगों ने अपना समझ आया होगा अगर समझ ना आए तो आप लोग कोई भी डाउट आता है तो आप लोग मुझसे कोल करके या वोट्सर मैसर के तुरू अपना डाउट्स के लिए करा सकते हैं डेस्क्रिप्शन बोक्स के अंदर में अपना डाला हुआ है और बच्चों प्लीज प्लीज मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप लोग हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को किसी अपने फ्रेंड्स के साथ में कमेंट जरूर करना कमेंट करना मत भूलना ठीक है तो बच्चों अब इसके बाद में जो हमारी जो फिजिक्स क्लास की वह स्टार्ट होगी हमारी सेकंड चैप्टर से यह सब क्या था बेसिक आइडिया था कि पूरा इलावन क्या पढ़ जो लास्ट एक्जाम होता है जो साल के एक्जाम इनमें कभी कोई कोशन नहीं आएगा तो सिर्फ यह चैप्टर आपकी नोलिज के लिए था ठीक है और यहां से अगर रेर चांसे थे यह कोशन आपका फस्ट टर्म के पूच लिए जाए पर फाइनल में फिर भी नहीं पू कर दो कि एकार सी you